भारत सरकार की जलजीवन मिशन योजना पश्चिमी राजिस्थान के जोधपूर जिले के दूर दराज गाउं धानियों में रह रहे लोगों के लिए वर्दान सावित हो रही है। जलदाय विभाग जोधपूर ग्रामीन द्वारा इस योजना के अंतरगत अभी तक एक लाख लोगों के घरों तक पीने का पानी के कनेक्शन दिये गए हैं। जलदाय विभाग जोधपूर जिले के ग्रामीन अधिशाजिय अभीहंता राजिंद्र महता ने बताया कि इस योजना के अंतरगत जिले में 1855 गाउं का चैन हुआ था। 655 गाउं को OTM तता 1147 गाउं को मेजर प्रोजेक्ट के तहत जोड़ा गया है। प्रोजेक्ट के अंदर सेंख्यन हुई है। जो हमारी 655 स्कीम से हैं, इनके अंदर अभी तक हमने करीब एक लाग लोगों को जल करेक्षिंस दे दिये हैं, और बाकी की अभी होजना हमारी प्रगती में है। गरगर पानी पहुंचने से लोगों को काफी हद तक रहात मीली हैं, जो पहले इदर दूल शेतर से बढ़के लाते थे। उन सबको अब इससे बहुत बेनिफेट हुआ है। कुछ पानी ग्रामीन के टेरेंट शेक्टर में हमको दिक्कत आ रही है। उसके लिए आरजेंसी फेस थर्ड भी सेंक्शन हो गया है। जिसका काम भी तीन साल में पूर्ण हो जाएगा। इसके बाद जो इनकी मांग है वो पूरी बढ़ जाएगी। और सबको समुचित पूर्ण पानी मिल सकेगा। और यह बारश सरकार का बहुत ही में तुकांग सी प्रजोग्ट है जो 2024 तक इसको पूरा करना है। और इसके अंदर हर गर से कनेक्शन है, हर जो लोगों को कनेक्शन मिल जाएगे। और पानी की जो लंबे समस्या हैं, हम पच्ची में रास्तानी बात कर रहे हैं। हर कल के अंदर कई लोगों से कोशो कोशो दूर से जो पानी ला रहे हैं, उनको मोदी जी का जो मिशन है, राजी सरकार जो मिशन है, वो गरगर नल है, जो वो पास के अंदर ही पानी मिल जाए उनको, और जो दूर से पानी लाते हैं, उनको बहुत ही बड़ा लाब हो रहा ह झाल झाल